सीएससी में एक सर्विस है csc skill center. इसकी मदद से आप लोग काफ़ी अच्छी अर्निंग कर सकते हो। अगर आप लोग एक कॉमन सर्विस सेंटर चलाते हो, सीएससी वीएलई हो, तो आप लोगों को भी CSC skill centre open कर लेना चाहिए। अगर आप लोग CSC skill centre open कर लेते हो अपने सीएससी की मदद से, तो आप लोगों को PMKVY के अंडर में जितने भी स्कीम्स हैं उन सभी में रजिस्ट्रेशन करने का मौका मिलेगा। साथ ही काफ़ी अच्छा कमीशन भी कमाने का मौका मिल सकता है। तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को कंप्लीट डिटेल्स में बताऊंगा कि csc skill center कैसे आप लोगों को ओपन करना है, इसके लिए क्या-क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, आप लोगों को क्या-क्या काम करना पड़ता है, कितना registration फीस है, कैसे आप लोगों को रजिस्ट्रेशन करना होता है, यानी कि आप लोगों को csc skill center से रिलेटेड सारी डिटेल्स इस वीडियो में मिल जाएगी। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। चलिए आज की इस कमाल के वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं कि csc skill center क्या है और यहाँ पे आप लोग क्या-क्या वर्क करते हो। तो basically CSC skill centre skills को प्रोवाइड करती है सिटीजन्स को, और जो भी स्किल्ड पर्सन है उन सभी को सर्टिफाइड करती है, सरकार के नज़र में इनका डेटा तैयार करती है और इन स्किल्ड पर्सन्स को कैसे और अच्छी रोजगार मिल सके, कैसे ये अपने रोजगार में बढ़ोतरी कर सके, इन सभी के बारे में जानकारी देती है। अगर आप एक कॉमन सर्विस सेंटर चलाते हो, सीएससी वीएलई हो, तो आप भी एक CSC skill centre open कर सकते हो। इसके लिए रजिस्ट्रेशन का क्या प्रोसेस है वो मैं आप लोगों को आगे बताऊंगा। इससे रिलेटेड कुछ और जानकारी मैं आप लोगों को बता देता हूँ। तो अगर आप लोग एक CSC skill centre open करना चाहते हो तो आप लोगों को हजार रुपए का इसमें वन टाइम फीस देना पड़ेगा और सक्सेसफुली रजिस्ट्रेशन होने के बाद आप लोगों को लॉगिन करना होगा, जहां पे सर्वे का काम यानी कि रजिस्ट्रेशन का काम आप लोगों को दिया जाएगा। वहां पे आप लोग स्कीम्स के अनुसार रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। स्कीम्स के बारे में आगे बात करेंगे। और जैसे आप लोग कैंडिडेट का रजिस्ट्रेशन कर दोगे उनका कोर्स पूरा हो जाएगा। कोर्स पूरा हो जाने के बाद उनका एक एग्जाम भी होगा, जिसके बाद वो सर्टिफाइड भी कहलाएंगे और उसके बाद वो अपने फील्ड में कोई भी जॉब को ले सकते हैं या फिर कोई स्किल्ड पर्सन है तो वो एक अच्छी और भी काम कर सकते हैं। और इससे वीएलई को भी एक काफी अच्छा कमीशन मिलेगा। तो कमीशन के बारे में भी जानेंगे, वीडियो को आप लोग लास्ट तक जरूर देखिएगा। अब हम लोग बात कर लेते हैं कि कौन-कौन से स्कीम्स में सीएससी वीएलई registration कर सकेंगे किसी भी कैंडिडेट का। तो एनएसडीसी के द्वारा अभी दो स्कीम्स में रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं आप लोग। पहला है पीडब्ल्यूडी, ये विकलांग लोगों के लिए है, और दूसरा है RPL. पीडब्ल्यूडी स्कीम्स के बारे में बात करें तो ये सिर्फ डिसेबल्ड पर्सन्स के लिए है। वीएलई को कमीशन कितना मिल सकता है वो यहाँ पे लिखा गया है। अड़तीस सौ रुपये से लेकर आठ हजार तक का कमीशन यहाँ पे मिल सकता है। कोर्स का ड्यूरेशन यहाँ पे 200 से 400 घंटा रहने वाला है। जिस भी कैंडिडेट का आप लोग रजिस्ट्रेशन करोगे उस कैंडिडेट को 200 से 400 घंटा का कोर्स ड्यूरेशन करना जरूरी है, तभी जाके ये एग्जाम दे सकते हैं और सर्टिफिकेट मिलेगा। और यहाँ पे दूसरी स्कीम है RPL. तो RPL किन लोगों के लिए है? यहाँ पे जो भी एक्सपीरियंस्ड कैंडिडेट्स हैं, यानी कि कोई भी अगर किसी भी फील्ड में वर्क कर रहे हैं, मान लीजिए कोई भी लेबर है या फिर कोई भी मिस्त्री है या फिर कोई भी मैकेनिक है, ये सभी पहले से काम जानते हैं लेकिन इनके पास कोई सर्टिफिकेट नहीं है, तो उन लोगों का आप लोग यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करोगे RPL में और यहाँ पे आप लोगों को आठ सौ रुपए से लेके हजार तक का कमीशन मिलेगा। इस कमीशन के बारे में नीचे और भी डिटेल्स दिया गया है, वो मैं आप लोगों को आगे बताऊंगा। और कोर्स का ड्यूरेशन यहाँ पे बारह घंटा का रहने वाला है। बारह घंटा का कोर्स रहेगा, उसके बाद एग्जाम होगा और उसके बाद इनको सर्टिफिकेट मिलेगा।
आप लोगों को कमीशन कैसे मिलेगा उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो उससे पहले आप लोग यहाँ पे देखोगे कि पीडब्ल्यूडी स्कीम्स के बारे में बहुत सारे डिटेल्स यहाँ पे दी गई है, जैसे कि कौन कौन से जॉब रोल्स में वो अप्लाई कर सकते हैं। कोई भी यहाँ पे डेटा एंट्री ऑपरेटर बन सकता है, ये पीडब्ल्यूडी स्कीम्स के अंडर में आते हैं, यानी कि उनका विकलांग होना जरूरी है। और कोर्स का ड्यूरेशन आप लोग देख सकते हो, सभी के सामने लिखा गया है, जैसे कि डोमेस्टिक नॉन वॉइस के सामने लिखा गया है 400 आवर का कोर्स रहने वाला है, टेलीकॉम इन स्टोर प्रमोटर का 200 घंटे का कोर्स रहने वाला है और कोर्स ड्यूरेशन कितने मंथ में कंप्लीट होगा वो भी यहाँ पे लिखा गया है और मिनिमम क्वालिफिकेशन कितनी चाहिए कैंडिडेट की वो भी आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। वीएलई को कमीशन कितना मिलेगा जॉब रोल के हिसाब से यहाँ पे एग्जैक्ट लिखा गया है। और यहाँ पे कैंडिडेट को भी क्या फायदा होगा उसके बारे में बात करते हैं। तो कैंडिडेट को सर्टिफिकेट तो मिलेगा ही, साथ ही साथ कोर्स कंप्लीट होने के बाद पाँच सौ रुपए का अमाउंट इन्हें मिलेगा इनके डायरेक्ट बैंक अकाउंट में। तो पीडब्ल्यूडी स्कीम्स के अंडर में जो भी जॉब रोल्स हैं जिनका भी कोर्सेस आप लोग करा सकते हो उन सभी का डिटेल्स यहाँ पे दिया गया है। जैसे कि कॉल सेंटर के लिए कोई है कस्टमर केयर एग्जीक्यूटिव, तो उसके बारे में भी यहाँ पे डिटेल्स दिया गया है, आप लोग इस डिटेल्स को देख सकते हो। और जिन भी लोगों का आप लोग रजिस्ट्रेशन करोगे पीडब्ल्यूडी स्कीम के अंडर में उन सभी के पास क्या क्या एलिजिबिलिटी कंडीशंस रहने चाहिए वो सारे यहाँ पे दिए गए हैं। जैसे कि यहाँ पे दिया गया है PWD scheme is only for disable candidates, यानी कि जो भी डिसेबल्ड पर्सन है उन्हीं लोगों के लिए पीडब्ल्यूडी स्कीम है। डिसेबिलिटी टाइप या फिर कैटेगरी क्या होना चाहिए यहाँ पे आप लोग देखोगे। किसी पर्सन का अगर 40% से डिसेबिलिटी कम है तो दोस्तों वो यहाँ पे एलिजिबल नहीं होगा पीडब्ल्यूडी स्कीम्स में रजिस्ट्रेशन के लिए। एज लिमिट आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए वो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। पहला है disability certificate, Aadhaar card, bank passbook, educational certificate में टेंथ या फिर ट्वेल्थ का मार्कशीट आप लोग यहाँ पे जॉब रोल के सामने देख सकते हो, क्या एजुकेशनल क्वालिफिकेशन चाहिए किस जॉब रोल के लिए। मिनिमम अटेंडेंस 80% रहना चाहिए हर कैंडिडेट का, तभी जाके वो सर्टिफाइड हो पाएंगे। और यहाँ पे जो कंटेंट का कॉस्ट रहने वाला है वो सारा रिफंड कर दिया जाएगा सरकार की तरफ से, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। और साथ ही साथ कोर्स ड्यूरेशन में अगर वो प्रेजेंट रहते हैं तो हर दिन उन्हें एक सौ पचहत्तर रुपए की राशि उनके अकाउंट में मिलेगा। साथ ही साथ सर्टिफिकेट भी मिलेगा, तो सर्टिफिकेट किसके द्वारा मिलेगा वो भी आप लोग देख सकते हो, एनएसडीसी के द्वारा, जो कि ministry of skill development and entrepreneurship के अंडर में आती है, यानी कि पूरी तरह से सरकारी सर्टिफिकेट रहने वाला है। अब हम लोग RPL सर्विस के बारे में बात कर लेते हैं, जो कि PMKVY योजना के अंडर में आती है। PMKVY योजना क्या है इसके बारे में अगर आप लोग जानना चाहते हो तो आप लोग दोस्तों नीचे comment कर सकते हो, मैं इसके लिए एक स्पेशल वीडियो बना दूंगा जिसमें इसका सारा डिटेल्स आप लोगों को मिलेगा। यहाँ पे मैं सिंपली आप लोगों को एक्सप्लेन कर देता हूँ कि PMKVY योजना क्या है। तो दोस्तों प्रधानमंत्री के द्वारा ये योजना स्टार्ट की गई है। जितने भी पर्सन हैं, जितने भी सिटीजन्स हैं, अगर उनके अंडर में कोई भी स्किल है तो वो अपने स्किल को कैसे डेवलप करेंगे, साथ ही साथ वो कैसे उसी क्षेत्र में आगे बढ़ सकेंगे, इन सभी चीजों को फोकस किया गया है इस योजना के तहत। तो इसी योजना के तहत RPL भी एक सर्विस है जिसका फुल फॉर्म है रिकॉग्नाइजेशन ऑफ प्रायर लर्निंग। और इसके तहत क्या होता है इसके बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। तो इस योजना के तहत दोस्तों जितने भी कैंडिडेट्स हैं, अगर उनके पास कोई भी स्किल है, कोई भी वो एक्सपीरियंस्ड कैंडिडेट्स है, यानी कि आप लोग मान लीजिए कोई भी कार मैकेनिक है, बाइक मैकेनिक है या फिर कोई भी लेबर मिस्त्री है, आप लोग इन सभी का लिस्ट यहाँ पे देख सकते हो। जैसे कि कोई अगर टेलर है, वो पहले से ही कहीं पे वर्क कर रहे हैं अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर्स में, तो दोस्तों उन सभी के स्किल्स को यहाँ पे डेवलप किया जा सकता है, सर्टिफाइड उन्हें किया जा सकता है RPL कोर्स की मदद से। और ये पूरी तरह से सरकार द्वारा सर्टिफाइड रहेगा। इन लोगों का नेशनल डेटाबेस बनेगा कि ये लोग यहाँ पे स्किल्ड पर्सन्स हैं। तो जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो सारे ही जॉब रोल्स का लिस्ट दिया गया है। अगर कोई भी कैंडिडेट टेलर है तो उसका कोर्स ड्यूरेशन क्या होने वाला है और मिनिमम एज क्या रहने वाला है, वो सारा डिटेल्स आप लोगों को यहाँ पे मिलेगा। इस पीडीएफ का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हालांकि वो टेलीग्राम का लिंक है, Telegram Channel में मैं इस पीडीएफ को शेयर कर दूंगा, आप लोग टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो हमेशा अपडेटेड रहने के लिए। अब हम लोग नीचे स्क्रॉल कर लेते हैं, आप लोग देख सकते हो कितने सारे जॉब रोल्स है। इन सभी जॉब रोल्स में किसी का भी अगर स्किल है तो दोस्तों वो इस कोर्स को कर सकता है। RPL में आप लोग उसका रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। और यहाँ पे कुछ नोट करने वाली बातें भी हैं, जैसे कि RPL जो स्कीम है इसके तहत उन्हीं लोगों का रजिस्ट्रेशन होगा जो कम से कम तीन से चार साल का एक्सपीरियंस्ड कैंडिडेट हो, यानी कि वो जिस भी फील्ड में रजिस्ट्रेशन करा रहे हो उस फील्ड में उनका एक्सपीरियंस तीन से चार साल तक का होना चाहिए। एज लिमिट आप लोग यहाँ पे देखोगे कि 18 से उनसठ साल तक होना चाहिए। अगर कैंडिडेट सक्सेसफुली सर्टिफाइड हो जाते हैं तो उन्हें पाँच सौ रुपए का अमाउंट भी मिलेगा डायरेक्टली उनके बैंक अकाउंट में। तो दोस्तों ये थी RPL सर्विस और पीडब्ल्यूडी सर्विस, जिसमें आप लोग रजिस्ट्रेशन कर सकते हो CSC skill centre open करके। तो CSC skill center में और भी बहुत सारे सर्विसेज हैं, अगर उन सभी सर्विसेज के बारे में बात करें तो ये वीडियो काफी लंबी हो जाएगी। तो, तो चलिए अब हम लोग बात कर लेते हैं कि किस प्रकार आप लोग CSC skill center open कर सकते हो अपने सीएससी आईडी की मदद से। तो उसके लिए दोस्तों सबसे पहले आप लोगों को अपने डिजिटल सेवा पोर्टल में लॉगिन करना होगा। जैसा कि आप लोग देख सकते हो मैंने लॉगिन करके रखा हुआ है। यहाँ पे सिंपली आप लोगों को सर्विसेज पर क्लिक करना होगा और सिंपली आप लोगों को सर्च कर लेना होगा स्किल। स्किल जैसे आप लोग यहाँ पे टाइप कर दोगे आप लोगों के सामने देख सकते हो ढेर सारी सर्विसेज आ जाएंगी। आप लोगों को सिंपली नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पे आप लोग देखोगे स्किल सेंटर ऑडिट, आप लोगों को सिंपली क्लिक here पर क्लिक करना है। इसका डायरेक्ट लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां से आप लोग इस होम पेज में आ सकते हो। यहाँ पर आने के बाद सिंपली आप लोगों को कनेक्ट पर क्लिक करना है और यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा वीएलई रजिस्टर। इससे आप लोग अपने स्किल सेंटर का रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। उसके बाद आप लोगों को हजार रुपए का पेमेंट भी करना होगा। तो चलिए हम लोग वीएलई रजिस्टर पर क्लिक करते हैं। अब यहाँ पे रजिस्ट्रेशन का पेज आ चुका है, जहाँ पे कुछ डिटेल्स हमें फिल करनी होंगी, जैसे कि हमारा एरिया अर्बन है या फिर रूरल है और हमारा स्टेट कौन सा है वो आप लोग सेलेक्ट कर लोगे। स्टेट सेलेक्ट कर लेने के बाद सिंपली आप लोगों को डिस्ट्रिक्ट यहाँ से सेलेक्ट करना होगा और उसके बाद सब डिस्ट्रिक्ट आप लोग यहाँ से चूज करोगे। एड्रेस लाइन आप लोग यहाँ पे फिल कर दोगे। पिन कोड आप लोगों को यहाँ पे फिल करना है। सेंटर का नेम यहाँ पे ऑटोमेटिकली आ जाएगा। उसके बाद आप लोगों को कंस्टिट्यूएंसी यहाँ पे फिल करना है और नेक्स्ट पर क्लिक करना होगा। फिर यहाँ पे आप लोगों को वीएलई का डिटेल्स फिल करना होगा, जैसे कि वीएलई नेम यहाँ पे आप लोग फिल करोगे। हाईएस्ट क्वालिफिकेशन क्या है वीएलई का वो आप लोग यहाँ से चूज कर सकते हो। और उसके बाद यहाँ पे सिंपली आप लोगों को एजुकेशनल का इन्फॉर्मेशन फिल करना होगा, जैसे कि ग्रेजुएशन कौन से स्ट्रीम में था, इंटरमीडिएट कौन से स्ट्रीम में था, क्या यूनिवर्सिटी था, कौन सा ईयर में इन्होंने पास किया है, डिवीजन क्या आया है इनका रिजल्ट का, फर्स्ट सेकंड या फिर थर्ड, वो आप लोग सिंपली यहाँ से चूज कर लोगे। और उसके बाद सीएससी आईडी ऑटोमेटिकली यहाँ पे फिल रहेगा। मोबाइल नंबर आप लोगों को यहाँ पे फिल करना है, ईमेल आईडी ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर लेगा। सिंपली आप लोगों को नेक्स्ट पर क्लिक करना होगा। उसके बाद यहाँ पे training centre point of contact का डिटेल्स आप लोगों को फिल करना होगा। आप लोग सिंपली सेम एज वीएलई पर टिक करोगे तो वीएलई का सारा डिटेल्स यहाँ पे आ जाएगा। एजुकेशन लेवल आप लोग यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो, ग्रेजुएट या फिर अंडर ग्रेजुएट, जो भी आप लोग अपने हिसाब से सेलेक्ट करोगे। और यहाँ पे सारा डिटेल्स आप लोग फिल करके नेक्स्ट पर क्लिक करोगे। अब ट्रेनिंग सेंटर का डिटेल्स यहाँ पे आप लोगों को फिल करना होगा। तो सेंटर कितने एरिया में है वो आप लोग यहाँ पे फिल कर सकते हो। ये स्क्वायर फीट में आप लोगों को फिल करना है तो आप लोग सिंपली अपने हिसाब से चूज करोगे। और उसके बाद नंबर ऑफ क्लासरूम्स कितने हैं सीएससी सेंटर में यानी कि ट्रेनिंग सेंटर में, वो आप लोग अपने हिसाब से यहाँ से सेलेक्ट कर लोगे। उसके बाद कितने लैब रूम्स हैं वो आप लोग यहाँ से सेलेक्ट करोगे। यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है स्टूडेंट का कैपेसिटी कितना है वो आप लोग अपने हिसाब से यहाँ पे फिल कर सकते हो। आप लोग अपने एरिया के हिसाब से इसे चूज करोगे। उसके बाद लैब का इंफ्रास्ट्रक्चर यहाँ पे आप लोगों को चूज करना है, जैसे कि नंबर ऑफ प्रिंटर्स कितने हैं आपके ट्रेनिंग सेंटर में, तो वो आप लोग अपने हिसाब से चूज करोगे। नंबर ऑफ स्कैनर यहाँ से आप लोग चूज करोगे, नंबर ऑफ कंप्यूटर्स आप लोग यहाँ से चूज करोगे। और उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को फोटोग्राफ अपलोड करना पड़ेगा सेंटर का, वो भी एक्सटर्नल फोटोग्राफ यानी कि बाहर से कैसे दिखता है आपका सेंटर उसका फोटो आप लोग यहाँ से चूज करोगे और ये तीस के बी में होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पे एंट्रेंस या फिर रिसेप्शन का फोटोग्राफ आप लोगों को अपलोड करना पड़ेगा। जहाँ पे भी चैम्बर है उसका आप लोग फोटो अपलोड करोगे यहाँ पे, जो कि तीस के बी के अंडर में होना चाहिए। क्लासरूम का फोटोग्राफ आप लोग यहाँ पे अपलोड करोगे, लैब का फोटोग्राफ आप लोग यहाँ पे अपलोड करोगे, सबमिट पर आप लोग क्लिक करोगे। सबमिट पर क्लिक कर देने के बाद आप लोगों को एक हज़ार रुपए का पेमेंट करना पड़ेगा अपने सीएससी वैलेट से। हज़ार रुपए का पेमेंट करने के बाद आप लोगों का सक्सेसफुली रजिस्ट्रेशन यहाँ पे हो जाएगा। उसके बाद आप लोगों का डैशबोर्ड कुछ इस प्रकार दिखेगा। आप लोगों को पीडब्ल्यूडी स्कीम में कैसे रजिस्ट्रेशन करना है, RPL स्कीम में कैसे रजिस्ट्रेशन करना है, इन सभी के बारे में डिटेल्स में वीडियो जल्द ही आ जाएगी। आप लोग नीचे comment कर सकते हो। यह वीडियो काफी लंबा हो चुका है इसलिए मैं उसका अलग वीडियो बनाऊंगा डिटेल्स में। तो दोस्तों आशा करता हूं कि आप लोगों को csc skill center के बारे में पता चल गया होगा। तो वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, टेलीग्राम ग्रुप से जरूर ज्वाइन हो जाइएगा इस पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए। तो मैं मिलता हूं आपसे ऐसे ही नए अगले वीडियो में, तब तक के लिए टाटा एंड गुड बाय दोस्तों।